ॐ श्री गणेशाय नमः। नमः संस्कृताय। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करः प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमामाद्यं जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणीं विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। सभी लोगों को नमस्कार। मैं प्रकाश और वाराणसी से आप सभी लोगों का E-Learning With Durgesh में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। चलिए आइए हम सभी लोग एक और प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, जिसमें सबसे पहले आपके सामने जैसे पेपर में दिखाई देता है कि पेपर में भी सबसे पहले क्या होता है, पैसेज दे दिया गया है। पैसेज के बाद पेडागॉजी, तो हम सबसे पहले पैसेज कर लेते हैं, उसके बाद पेडागॉजी करें या पहले पेडागॉजी कर लें फिर पैसेज करें। एक कमेंट आप लोग जरूर दीजिएगा, उसके बाद हम क्लास को प्रारंभ करेंगे। आयुष्मान भव, दिग्विजय भव, चिरंजीव यशस्वी भव, कीर्तिमान भव। सभी लोग उन्नति करें, सफल हों। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, पेडागॉजी ही कर लेते हैं, उसके बाद फिर पैसेज की ओर आएंगे। ठीक है, तो 45 के बाद पेडागॉजी होगा। हाँ, यहाँ से सर्वाधिकं समीचीनं विकल्पं चित्वा निम्नलिखित प्रश्नानाम् उत्तरं दीयताम्। सर्वाधिक समीचीन विकल्प को चुन करके निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न संख्या 46 है। सबसे पहला क्वेश्चन आज का हम लोग ले रहे हैं, प्रश्न संख्या 46 है। 46 से आप सभी लोग उत्तर जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग पेडागॉजी कर रहे हैं, शिक्षण शास्त्र करेंगे क्वेश्चन, उसके बाद सभी लोग हम लोग चलेंगे इधर वाले क्लास में आएंगे पैसेज की ओर। जी बिल्कुल टाइम चेंज हो गया है, ठीक है, टाइम चेंज हो गया है, नित्य प्रतिदिन अब इस टाइम पर क्लास होती है। तो भाषा अधिगमनार्थम अभिवृद्धि निर्माण हेतु आवश्यकम अस्ति। भाषा अधिगमन के लिए, भाषा अधिगमन के अर्थ में अभि अभिवृद्धि निर्माण हेतु निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? क्या पॉजिटिव वाला खोजना है, क्या आवश्यक है? प्रयोजनात्मकम कार्यम तदधिकृत्य परिचर्चा अनुभवानाम च मित्रैः सह आदान प्रदानम च। ठीक, सबसे पहला ऑप्शन ध्यान दीजिएगा, प्रयोजनात्मकम, प्रयोजनात्मक कार्य के लिए तदधिकृत, उस पर अधिकृत करके परिचर्चा, अनुभवानाम और अनुभवों को मित्रों के साथ में आदान प्रदान करने से। लग तो यही रहा है, परिचर्चा भी है, आदान प्रदान कर रहा है, ठीक, ऐसा कुछ, तो ये वाला करेक्ट होना चाहिए ना। विषम परिस्थिति नाम निर्माणम तस्मिन् च सामूहिक कार्यम, सामूहिक कार्य तो हो रहा है, विषम परिस्थितियों का निर्माण कर करके सामूहिक कार्य भी करना बहुत बड़ी आ, मतलब एक तरीके से सही है, सामूहिक कार्य करें ना। आगे देखिएगा क्या है, आगे देखिएगा क्वेश्चन में, संस्कृत कालांशे प्रधानाचार्य से अनुमत्या उद्यान विहारः। संस्कृत के घंटी में, संस्कृत के पीरियड में प्रधानाचार्य की अनुमति से उद्यान विहार करें, ये तो सही नहीं है। गीत गायनम कलात्मकम कार्यम च, गीत गायन और कलात्मक कार्य। अब देखो यहाँ पर कहा जा रहा है भाषा अधिगमनार्थम अभिवृद्धि निर्माण हेतु आवश्यकम अस्ति, कह रहे हैं कि इसके लिए क्या सही होगा। वैसे होना चाहिए इसका आंसर ए, लेकिन कुछ पुस्तकों में गीत गायन और कलात्मक कार्य को मान लिया गया है, उनके अनुसार कह रहे हैं कि गीत गायन और कलात्मक कार्य को मानिए, लेकिन कई जगहों पर आप देखोगे तो लगेगा कि नहीं इससे ज्यादा करके सीख पाएगा। गीत गायन और कलात्मक, गीत गायन करने से ठीक है भाई, गीत गायन प्राथमिक कार्य में उद्देश्य होते हैं प्राथमिक कक्षाओं में कि हाँ इससे भी आप कर सकते हैं, इससे भी बढ़ता है, ठीक है, लेकिन ये जो थोड़ा सा कुछ कार्य पर आधारित परिचर्चा चर्चा होए तो वो ज़्यादा करेक्ट माना जाएगा। वैसे आप लोग इसके उत्तर किसके साथ में है, ए के साथ में है, बहुत सही, ठीक है। बिल्कुल समय अब चेंज हो गया है, अब शाम को क्लास नहीं होती है, ठीक है, अब पढ़ते रहो, निश्चित तरीके से अच्छा हो जाएगा, घबराने की बात नहीं है। कुछ पुस्तकों में जो है इसको लिख दिए हैं, वो पता नहीं किस आधार पर लिखे हैं, उनको किसको बेस बना करके लिखे हैं। आगे देखते हैं भाषा। अच्छा, जो लोग एक छापे हैं वहीं सभी लोग छापे हैं, हो सकता है कि वो आयोग ने ही उसको वहीं छाप दिया हो। अब सभी क्वेश्चन के आयोग जो वाले जो हैं अपने वेबसाइट से सबके आंसर भी हटा देते हैं, पेपर भी हटा देते हैं, पता नहीं क्यों इतनी बड़ी उनको क्या दिक्कत आती है। थोड़ी वेबसाइट पर अगर पड़ी रहती डाटा तो क्या दिक्कत था, पूरा खोजना पड़ता है। आप लोगों से खोजें और मिलाएं तो हो सकता है कुछ मिले। कई बार तो आयोग वाले भी गलत उत्तर दिए हैं। भाषा अर्जनेन संबद्धम अस्ति, भाषा अर्जन से संबंधित है, भाषा अर्जन से संबंधित है क्या?
ठीक है, भाषा अर्जन से संबंधित है क्या, बताइएगा हमको। आयुष्मान भव, दिग्विजय भव, चिरंजीवी भव। जी बिल्कुल, यह क्लास आपको शाम तक रहेगी, इस क्लास को प्राइवेट नहीं किया जाता है, आप इसको चाहे जब बाद में देख सकते हैं, दिन में देख सकते हैं, ठीक है, किसी भी समय में देख सकते हैं, समय चेंज किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। भाषा अर्जन संबंधित है, भाषा अर्जन से संबंधित है, व्याकरण संबद्ध अवबोधनम विश्लेषणम च, या भाषा परिवेश निर्माणेन सहज भाषा अधिग्रहणम, भाषा परिवेश निर्माण से सहज भाषा का अधिग्रहण, या व्यवस्थानुगुणम पाठ्य पुस्तक पाठनम येन छात्राः स्वप्रयासैः गृह कार्यं कर्तुं समर्थाः भवेयुः। कंठस्थीकरणम पश्चात आवश्यक शब्द प्रयोगाच। अब अगर कंठस्थीकरण दिखाई दे दिया तब तो इसको पहले ही कट कर दो ना, ऐसा कट कर दो। व्याकरण संबंधित अवबोधन विश्लेषण चाहे इतना कठिन काम भाषा से संबंधित व्याकरण हालांकि जरूरी होता है, लेकिन व्याकरण से संबंधित अवबोधन करें, विश्लेषण करें, विश्लेषण वगैरह तो तर्क, तर्क, तार्किक करें, इससे अच्छा दो ऑप्शन और भी हैं। गलत बात नहीं है, बहुत ज्यादा गलत नहीं, व्याकरण से संबंधित चीजों को देखना चाहिए, लेकिन और भी सारी चीजें हैं। तो भाषा परिवेश निर्माण ना, भाषा परिवेश के निर्माण से सहज भाषा का अधिग्रहण होता है, ये बात सही है, ये भी बढ़िया है। व्यवस्थानुगुणम, व्यवस्था के अनुसार जो है पाठ्य पुस्तक पाठनम, पाठ्य पुस्तक को पढ़ाना चाहिए जिससे छात्र अपने प्रयास से गृह कार्य करने में समर्थ होवे। कुछ तो ठीक है, लेकिन भाषा अर्जन से संबंधित बढ़िया बात अगर देखा जाए तो वह भी है, गृह कार्य करने के लिए समर्थ हुए। यहाँ पे क्या है, भाषा परिवेश निर्माण से सहज भाषा का अधिग्रहण, सहज भाषा सहज रूप से भाषा सीख सके, भाषा के परिवेश के निर्माण से। बी वाला इसमें ज्यादा करेक्ट लिया गया है, सी नहीं, सी बड़ा होते हुए भी सी यहाँ पर सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिएगा। प्राथमिक स्तरे वाचन क्षमतायाः आकलनार्थं प्रभावशाली विधि अस्ति। प्राथमिक स्तर में, प्राथमिक कक्षा में वाचन क्षमता के आकलन के लिए प्रभावशाली विधि है कौन? कथाधारितम लिखितम कार्यम, कथा पर आधारित लिखित कार्य। यहां ध्यान देना, चेक करना है वाचन क्षमता, ठीक। पठित सामग्री में अधिकृत साक्षात्कार, पढ़ी हुई सामग्रियों पर साक्षात्कार या सार लेखन संबद्ध प्रयोजनात्मकम कार्यम, सार लेखन से संबंधित, सारांश लेखन से संबंधित प्रयोजनात्मक कार्य या शब्दार्थम अधिकृत भाषा क्रीड़ा, ठीक, शब्दार्थ को अधिकृत करके या उस पर आधारित भाषा क्रीड़ा, ठीक है। आगे समझ में बताओ, इस क्वेश्चन को बताओ सभी लोग और शेयर करते जाओ सभी लोग। तो इसमें क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्रश्न संख्या 48 में क्या करना चाहोगे आप लोग? शब्दार्थम अधिकृत भाषा क्रीड़ा, शब्द, शब्द, शब्दार्थ पर आधारित, जैसे इसका क्या होगा, इसका क्या होगा, वो भाषा क्रीड़ा करते हैं। अब इसका जैसे गिरता नहीं, जैसे अंताक्षरी लोग खेलते हैं उस तरीके से अलग अलग इसके तरकीब हैं खेलने के लिए। तो शब्दार्थ पर होते, कुछ लोग शब्दावली बनाने पर करते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे कर कर खेलते हैं। तो भाषा क्रीड़ा खेल खेल में जो सीखे वो सबसे अच्छा है। पाठ्यचर्या विकासस्य, सोपान क्रमः अस्ति। पाठ्यचर्या विकास का सोपान क्रम है, अर्थात अभी तो याद करने वाली बात हो गई यहाँ पर कि पाठ्यचर्या के विकास के लिए पाठ्यचर्या विकास का जो सोपान क्रम है वो क्या है। तो इसके लिए जो सोपान क्रम माना जाता है वह क्या होती है, पहले आवश्यकता होता है। क्या होता है, पहले आवश्यकता। देखो यहाँ पर पहले आवश्यकता वाला केवल एक ऑप्शन है और यही बी ही करेक्ट है। पहले आवश्यकता होता है, फिर विश्लेषण होता है, लक्ष्य निर्धारण, फिर पाठ्य वस्तु का चयन होता है और उसके बाद आकलन होता है। तो यह बी वाला क्या हो जाएगा, करेक्ट। और सबको आप हटाइए, जब भी आप पढ़े होंगे तो पहले आवश्यकता होती है, उसके बाद आप आगे काम करते हैं। ठीक, ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलेंगे। पचास नंबर में क्वेश्चन हम सोचते हैं कि कुछ अधिक करवाएं, लेकिन हर दिन अधिक नहीं हो पा रहा है, हर दिन अधिक नहीं आप लोग मूड बनाएं तो सप्ताह में एक दो दिन जो है थोड़ा, जैसे अभी परीक्षा है तो एक दो दिन जो है थोड़ा कल परसों में या आगे वाले में एक दो दिन में थोड़ा बड़े बड़े क्लास लेने, मतलब कुछ ज़्यादा क्वेश्चन में करीब सौ सौ सवा सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ क्वेश्चन केवल पेडागॉजी के सॉल्व किए जाएं। वैविध्यपूर्णानुमा वैविध्यपूर्णा अनुभावानाम कृते कह उत्तम कह उत्तम मार्ग। और अगर आप लोग चार छह दस दिन अब इधर चार छह दिन हो गया पढ़ते पढ़ते, कुछ प्रैक्टिस बन जाएगी क्वेश्चन को सॉल्व करने के। ठीक, जब एक क्वेश्चन का सॉल्व करने की कुछ प्रैक्टिस बनेगी फिर आप सौ सवा सौ क्वेश्चन करने में उबेंगे नहीं, और इसी समय पर रहेगा। वैविध्यपूर्ण अनुभवानाम, विविध पूर्ण विविध तरीके के जो अनुभव हैं उसके लिए, उसको करने के लिए कह उत्तम मार्ग, उत्तम मार्ग कौन सा है? काल्पनिक शब्द, प्रदर्शन फलकम छायाचित्रम च, अधिकाधिक अधिकाधिकम अतिरिक्त पाठन पठन सामग्री, वास्तविकानि वस्तूनि। प्रश्न संख्या पचास में उत्तर क्या करोगे? विविध पूर्ण तरीके से जो अनुभव, विविध मतलब अलग अलग टाइप के अनुभव प्राप्त करने के लिए जब तक आप वास्तविक रियल जो होता है ना, जो वास्तविक वस्तु से संपर्क में नहीं आएंगे तब तक आप उसके हर एक व्यू से आप नहीं देख पाओगे, हर एक तरीके से नहीं सोच पाओगे उसके बारे में। आप अनुभव होना, देखिए क्या होता है, ज्यों ज्यों जिंदगी बीतती जाती है व्यक्ति तमाम समस्याओं से खुद मतलब प्रत्यक्ष रूप से उसको जब फेस करता है तो उसको क्या करता है, हर एक समस्या के बाद में उसका अनुभव बढ़ता जाता है, ज्ञान बढ़ता जाता है। वही अनुभव जो खुद से ना, खुद से जो वह झेला होता है, जो उसको उससे जो अपने आप ज्ञान में होगा, जितना अधिक दिन का व्यक्ति रहेगा अर्थात जितना ओल्ड रहेगा उतना गोल्ड रहेगा। हमारे कहने का मतलब यहाँ पे है कि जितना अधिक जिंदगी जीवन यापन किया रहेगा उतना ज्यादा अनुभव उसके पास होगा ना। तो उसके लिए क्या करना, कैसे होगा, जब वह वास्तविक वस्तुओं से होता है, वास्तविक वस्तुओं के साथ में अगर रहता है, जैसे सपोज कीजिए कि आप कोई मान लीजिए फोर व्हीलर में ही कोई गाड़ी ही अगर आप चला रहे हैं तो केवल देख करके, केवल वीडियो देख करके आप गाड़ी नहीं चला सकते। जब आप उसके साथ में रहोगे हर तरीके से समस्याओं से उससे परिचित हो जाओगे अपने आप। ठीक, तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तैरने के लिए पानी में कितने भी सूत्र बता दिए जाएं, कितने भी फार्मूले बता दिए जाएं, कितने भी नियम बता दिए जाएं, लेकिन जब तक आप नहीं जाओगे तब तक नहीं जाओगे। गुरुजी क्वेश्चन की टाइपिंग बहुत छोटी है, मोटे मोटे वर्डों में टाइप किया करें प्लीज।
मोटे मोटे वर्ड में टाइप है, हाँ थोड़ा रुक जाओ, ये सेटिंग पे दूसरे सेट पर लगा था, अभी वो फुल पेज पे लगा है। हम एक बार डिस्टर्ब करेंगे तो हमको परेशानी तो होगी, लेकिन हम इसको कर सकते हैं थोड़ा बहुत। अब कहाँ तक भगा है, कुछ कटने पटने न लगे, बस यही चीज़ थोड़ा सोचना पड़ता है। कट तो नहीं रहा है, इतने से काम चल जाएगा, आई थिंक इतने से काम चल जाना चाहिए। वो फुल पेज के लिए जितने पेज पे लगाई गई थी उसके लिए बनाई गई थी। इसके पहले जो कार्य चल रहा था अभी वह यह वाला चल रहा था, तो इसके लिए बिल्कुल परफेक्ट जा करके वो सेट हो जाता है, इसलिए इसी इसी के लिए बनाया गया था, अभी सेट किया गया था। अभी चलिए हम डिस्टर्ब कर दिए हैं तो थोड़ा इस पर आप लोग एडजस्ट कर लीजिए, इधर उधर करेंगे तो फिर से थोड़ा सा सिस्टम इधर उधर होगा, ठीक है। अब सही है, हाँ चलिए बहुत सही, भला सही हो गया इसी पर। तो आगे देखते हैं, करने के लिए तो बहुत सारा बड़ा कर सकते हो इसको ना, करने के लिए देख रहे हो ना बहुत सारा बड़ा कर सकते हो, ऐसी बात नहीं है, लेकिन वो थोड़ा कट होने लगता है इधर उधर से तो दिक्कत होती है, फिर बार बार उसको सेट करना पड़ेगा। जिसके लिए जो बनाया गया ना उसी के लिए सेट हो जाता है जाके। नेक्स्ट क्वेश्चन, संगणक सहाय्येन अर्थात कंप्यूटर की सहायता से अनुदेशनांतर्गते, अनुदेशन के अंतर्गत प्रतिरूपणात्मकम प्रतिमानम, ये देखना ध्यान देना, प्रतिमानम क्या होता है, प्रतिरूपणात्मक प्रतिमान, इससे क्या अभिप्राय है, इसका मतलब जो है ना वही इसका अभिप्राय हो जाएगा। जो लोग जानते होंगे वो समझ जाएंगे और जो लोग नहीं जानते होंगे उनको सीखना पड़ेगा। जहां छात्र अधिक से अधिक, यहाँ यहाँ सॉरी जहां यत्र छात्रा कह सकते हैं, यहाँ पे कहेंगे, यहाँ छात्र अधिक से अधिक सूचना को प्राप्त करते हैं और प्रश्नों प्रश्न भी प्राप्त करते हैं, उसके उत्तर भी प्राप्त करते हैं। कंप्यूटर की सहायता से अगर काम किए जाते हैं तो धड़ाधड़ बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे आंसर इससे हो जाता है। अभी भी आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग कंप्यूटर की सहायता से पढ़ रहे हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन को देख पा रहे हैं, बहुत सारे आंसर कर पा रहे हैं, ठीक। तो ये चीज हो जा रहा है। अधिकाधिकम अभ्यसन्ति ये समस्यानां समाधानं प्राप्तुं प्रयासं कुर्वन्ति यत् छात्राः जीवनस्य यथा। कुछ लोग कहते हैं कि छात्र से जीवन से जीवन, छात्र के जीवन से संबंधित है। अरे भाई कह रहे हैं कि यहाँ पे इससे जो है छात्र के जीवन के यथार्थता का अनुभव करते हैं, माने इसके पहले झूठ था जिंदगी। हम्म तो संगणक सहाय्य न कंप्यूटर की सहायता से अनुदेशन के अंतर्गत जो प्रतिरूपणात्मक प्रतिमान यहाँ पर हैं उसका मतलब है कि यहाँ छात्र अधिक से अधिक सूचना को प्राप्त करते हैं, प्रश्नों और उत्तरों को भी प्राप्त करते हैं, ठीक है। प्रश्न संख्या बावन में हम लोग देखेंगे, प्रश्न संख्या बावन क्या है, श्रवण प्रेरकेन अभिप्राय अस्ति। श्रवण प्रेरक से अभिप्राय है, श्रवण प्रेरक से अभिप्राय है किस बात का, किस बात का, चलिए बताइए। श्रवण प्रेरकेन अभिप्राय अस्ति, श्रवण प्रेरक से अभिप्राय है किसका? प्रश्न संख्या बावन।
निर्दिष्ट सूचनानुगुणम छात्र वर्गीकरणम, निर्दिष्ट सूचनाओं के अनुसार छात्र का वर्गीकरण करें, या समीक्षा टिप्पणी श्रवणम, समीक्षा टिप्पणी के लिए श्रवण सुनना चाहिए, सुनना, या कार्यस्य पूर्णतायाः प्रस्तुतेः च कृते छात्राणां श्रवण कौशलस्य क्षमतायाः विकासः। श्रवण प्रेरकेन, श्रवण को मतलब इंड्यूस्ड किया जाएगा इसके द्वारा, तो कार्य की पूर्णता को प्रस्तुत करना और करने के लिए और छात्रों के श्रवण कौशल क्षमता का विकास करने के लिए श्रवण प्रेरक का मतलब यही होता है कि वो श्रवण क्षमता का विकास, किसी का प्रेरक मतलब उसको इंड्यूस्ड करे, मतलब उसको क्या करे, प्रेरित करे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, श्रवण श्रवण कौशल से क्षमतायाः विकास, ये वाली लाइन आपसे आपका मैच यहाँ पे सही हो जाएगा। श्रुत सामग्री अवबोधनार्थम छात्र सुनी सुनी हुई सामग्रियों के सीखने के अर्थ में छात्र वर्गीकरण नहीं, बिल्कुल ये सब बिल्कुल अच्छे नहीं है। सी से, सी वाला सबसे अच्छा है। ध्यान दीजिएगा, कभी कभी आपको इसमें एक से अधिक क्वेश्चन के आंसर, एक से अधिक ऑप्शन भी करेक्ट लगेंगे, सही लगेंगे, लेकिन इसमें जो सबसे अधिक सही लगे उसको आपको बताना है। हमको लग रहा है कि अपना सिस्टम से थोड़ा बहुत एडजस्ट करना पड़ेगा। चलिए इतने पर आपको दिख रहा है। भाषण आकलन समय, भाषण आकलन समय अंतःक्रियात्मकता, अंतःक्रियात्मकं कार्यं कृतवती इत्यनेन अभिप्रायः अस्ति। भाषण आकलन के समय में जो अंतःक्रियात्मकता होती है वो ऑटोमेटिक काम करती है, ठीक, अंतःक्रियात्मकम कार्यम कृतवती, जो आंतरिक जो क्रियात्मक कार्य है उसको कार्य करती है, ठीक, जो वह आपका मतलब आपके दिमाग में जाते ही क्वेश्चन ऑटोमेटिक उस पर प्रोसेस करने लगता है वो चीज। जैसे मान लीजिए कि अगर आपके अंदर कुछ सोचने की क्षमता है तो जो ही आपके सामने कोई प्रॉब्लम दिया जाता है तुरंत आपका वह डिपार्टमेंट काम करने लगता है, माइंड उस पर तुरंत चला जाएगा, उसको आप प्रोसेस करने लगेगा वो, ठीक है। तो इससे क्या अभिप्राय है, विद्यालय से अथवा परिवेश से वर्णनम या अन्य सह दूरभाष परिचर्चा, अन्य के साथ में फोन पर चर्चा, या फिर विभिन्न वस्तु नाम अथवा स्थाना नाम अथवा प्रघटना नाम तुलनम, विभिन्न वस्तुओं, स्थान और जो घटनाएं हुई हैं उनमें तुलना। ध्यान देना कि जिसमें आपका माइंड काम करे, तर्क करें, आप खुद ऑटोमेटिक सपोर्ट करें, हाँ ये ऐसे ये ऐसे, तो वो किसमें होगा। अर्थ प्राप्त्यर्थम निजस्य अन्येषाम व प्रतिभागम ग्रहीतुम प्रयासः, अर्थ प्राप्ति के लिए खुद से ही खोज या प्रतिभाग करने के लिए जो है प्रयास करें। तो इसमें बताओ इसके अनुसार तिरपन में क्या सही होगा। हमको तो लगता है कि जो आपका माइंड जो चिंतन है वो अंतःक्रियात्मकता जो होती है वह सपोर्ट करे, वह कार्य करे, यह होगा विभिन्न वस्तुओं, विभिन्न स्थानों, घटनाओं के तुलना करते वक्त। सपोज कीजिए अगर आपके सामने हिंदी और अंग्रेजी रख दिया जाए कि इसमें से किस भाषा को लेना चाहिए लैंग्वेज टू में या लैंग्वेज वन में जो भी है, तो आप तुरंत दिमाग कराओगे कि यार यहाँ इंग्लिश होती है, यहाँ संस्कृत है, इंग्लिश जो है पूरी अलग तरीके से पढ़ना पड़ेगा, संस्कृत हिंदी से मैच करती रहती है। यहाँ पर जो है अंग्रेजी में पिछले रिकॉर्ड्स में देखे जाएं तो जो अंग्रेजी से एम ए की है उनका भी रिजल्ट अच्छा नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो है कुछ घंटे अगर क्लास अच्छे से कर लिया जाए तो यह समझ में आ जाता है। फिर दूसरी बात, इसमें इसमें जो पैसेज है, इसके पैसेज है, इसमें जो ग्रामर है, इसमें जो ग्रामर है, बहुत सारा तुलना करने के बाद में तो आप निर्धारित कर लेते हो कि हमको फलाना सब्जेक्ट लेना है। अब इस चीज को जब आप निर्धारित, या पिछली बार मैंने दिया था इंग्लिश में, उसमें कम नंबर पाया, इस बार संस्कृत से देख करके देखते हैं इसमें, तो ये क्या है, आपका खुद का दिमाग जो है वो ऑटोमेटिक जो है प्रोसेस करना स्टार्ट कर दिया, वह कर रहा है। यही चीज है कि सब कुछ करता रहे, ठीक ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा सी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, प्रश्न संख्या चौवन में लेखन कौशल से अभ्यासार्थम महत्वपूर्णम अस्ति। लेखन कौशल के अभ्यास के लिए महत्वपूर्ण है, ध्यान देना, लेखन कौशल का अभ्यास करना है। जब इस पर आप अभ्यास करोगे तो निश्चित तरीके से आपका लेखन कौशल और बढ़िया होगा और बेस्ट होगा, ठीक। तो इसके लिए महत्वपूर्ण क्या है, लेखन कौशल का। जैसे लोग कहते हैं ना, एक होती है राइटिंग कि आपकी राइटिंग बहुत, हैंड राइटिंग बड़ा सुंदर है, एक होती है आपकी लेखन शैली बहुत बेहतरीन है, आप जो लेख लेख लिखते हैं वह लेख लेख आपका बहुत बेहतरीन है। तो लेख के अभ्यास के लिए, लेख मतलब अब सोचो कि व्याकरण का अभ्यास करने से लेख से होगा या वाचन का अभ्यास या सारांश लेखन या टिप्पणी स्वीकरण। हमको लगता है कि एक अच्छा आंसर राइटिंग लिखने के लिए आपको जो सारांश लेखन, जो कोई कोई भी आप अगर घटना, कोई भी कहानी या कुछ पढ़े हैं तो उसको आप अपनी भाषा में व्यवस्थित तरीके से आप लिखें, रखें, ठीक, इसको करें। इसमें निश्चित तरीके से शुरुआती दौर में आपको अच्छी अच्छी आंसर राइटिंग नहीं हो पाएगी, लेकिन जब आप ज्यों-ज्यों समय बीतता जाएगा, आप लिखते रहे लिखते रहे, तो आप एक अच्छे टाइप के लिखने लगे, अच्छा लिखने लगेंगे। अच्छा लिखने का मतलब यहाँ पर हम बार बार बोल रहे हैं कि हैंड राइटिंग से नहीं मतलब है, आपकी जो लेखन कला, जो जो आप लिखने में जो चीज़ का प्रयोग करते हैं, जो ज्ञान लगाते हैं, लिखने का सही क्रम क्या है, ठीक है, उस सारी चीज़ें में आप ध्यान लगाओगे तो मिलेगा आपको ए ही आपका करेक्ट हो जाएगा सारांश लिखते लिखते। अब ऐसे भी मैं बताया हूं कि गाते गाते गला और बनाते बनाते कला, ये दोनों क्या होते हैं, बेस्ट हो जाते हैं। चलिए इसको देखते हैं। व्याकरण क्रीड़ासु, व्याकरण क्रीड़ाओं में जागरूकता उद्बोधन के लिए उद्बोधनार्थम किम आवश्यकम। अब व्याकरण क्रीड़ा के लिए जागरूकता फैलाना है तो उसके लिए क्या आवश्यक है, क्या आवश्यक है बताओ। अगर मान लीजिए किसी भी कार्य के लिए अगर आपको जागरूकता फैलाना हो तो आप क्या करते हो, जनसंपर्क करते हो, यही ना करते हो, क्या करते हो, जनसंपर्क करते हो, तमाम जाते हो, उसमें बताते हो, समझाते हो, यही सब करोगे ना, बोलोगे, भाषण दोगे, तमाम चीजों को करोगे वहां पे, तब ना लोग जानेंगे। और इसके उद्बोधन के लिए क्या आवश्यक है, व्याकरण क्रीड़ा के जागरूकता के लिए प्रदत्त गतिविधि समापनार्थम परस्पर सहयोग, सहयोग प्रदत्त माने दी गई गतिविधि को समापन के लिए परस्पर सहयोग करें। अब परस्पर सहयोग वाला दिखाई दे दिया तो इसका मतलब हर जगह परस्पर सहयोग, मतलब चोरी करने में सहयोग करें तो ऐसा मतलब मन मान लेना कि वो पॉजिटिव है। समझा करो कि इस कार्य को की गतिविधि को समापन करने के लिए सहयोग करना है, हमको करना है व्याकरण क्रीड़ा में जागरूकता फैलानी है, तो जिसका संबंध जिससे रहे वही आंसर हमको देना चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं, विभिन्न संदर्भेषु भाषा प्रयोगस्य अवसरः, करें विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग का अवसर देना चाहिए, तो अवसर देने से भाषा सिद्ध होगा, जब हम अवसर देंगे बच्चे को, अगर हम क्या करते हैं कि भाषा प्रयोग का अवसर देंगे, निश्चित तरीके से उसकी भाषा अच्छी हो जाएगी। और हमको क्या करना है, व्याकरण क्रिया में जागरूकता फैलाना है। तो जब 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 हमको जागरूकता फैलाना है, माने एक प्रचार प्रसार करना है, लोगों को उसको समझाना है, तो निर्दिष्ट लक्ष्य अधिकृत्य, जो लक्ष्य निर्धारित किया जाए, जैसे जल बचाओ या जल संरक्षण या वायु प्रदूषण, जो भी है, वायु प्रदूषण तब उसको मना करो, रोको, या फिर जो भी आपका टारगेट है उस लक्ष्य को अधिकृत कर करके संप्रेषणात्मक कार्य करनी चाहिए। ठीक, लोगों को समझाना चाहिए, बताना चाहिए। पठित भाषा संरचना संदर्भ गहन चिंतनम, पढ़े हुए भाषा संरचना संदर्भ, ये सब चिंतन करने से जागरूकता फैलेगा। जागरूकता फैलाने के लिए मैं बोला हूं ना कि एक दूसरे से बात करोगे, समझाओगे, उनको कहोगे, तो उससे जागरूकता फैलेगा। मैं बार बार बता रहा हूं कि संस्कृत के पेडागॉजी में वो लोग ऐसे शब्दों का जो पॉजिटिव कीवर्ड्स जैसे महसूस मतलब आप लोग अन्य विषयों में लगाते हैं, जैसे पेडागॉजी में लगा देते हैं कि अन्य विषय में बहुत सारे में लगाओगे, मैथमेटिक्स वगैरह में लगाओगे, सब में आप पार हो जाओगे, ठीक, ये अवसर वगैरह। वहां पे इस सब चीजों का हमको लगता है लोग ध्यान या ये कहो कि नहीं बना है। लेकिन संस्कृत में आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए, ये जितने पॉजिटिव वर्ड हैं उसको मिला मिला करके निगेटिव बात बनाई गई है। ठीक, एग्जैक्टली नहीं लिखा गया कि चोरी का अवसर देंगे, ठीक, एग्जैक्टली ऐसा नहीं लिखा गया है, ठीक है। तो उसमें ध्यान देना, यहां पर यह वाला सही हो जाएगा कि निर्दिष्ट लक्ष्यम अधिकृत्य संप्रेषणात्मकम कार्यम, कि निर्धारित किए गए लक्ष्य को लक्ष्य को टारगेट कर कर करके, मतलब इस पर अधिकृत हमको संप्रेषणात्मक कार्य माने इसी के बारे में बताएं। ऐसा नहीं कि हम आपसे क्वेश्चन पूछें व्याकरण के बारे में और आप बताएं कि मैंने गणित में पहाड़ा बीस तक लिख दिया, मैं वहां पे मैं वहां पे गया था, जो है बड़ा अच्छा गाना गाया। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि इसमें कौन सी संधि है और आप कहोगे कि मैं जो है आ, मैं इसमें कौन सा समास है मैं ये भी जानता हूँ, इसमें कौन सा अलंकार है ये भी जानता हूँ, छंद भी जानता हूँ, मैंने ये करवाया वो करवाया। ये चीज जब हम देखते हैं पता नहीं क्यों हमको बड़ा चिढ़न होती है, और हो सकता है अध्यापक हूं इसलिए हमको चिढ़न होती है। हुँ? मेरे यहाँ सब कुछ साफ जा रहा है, आप लोग कैसे कह रहे हो साफ? हम खुद देखते हैं, बीच बीच में देख रहे हैं, वो साफ जा तो रहा है। आप लोग थोड़ा अपना क्वालिटी सही मेंटेन रखिए, वो निश्चित तरीके से हो जाएगा। इतने से छोटा बड़ा में कोई बहुत बड़ी वो नहीं हो जाएगा। आजकल क्वेश्चन पूछा जाएगा बेरोजगारी पर, तो बैठे हुए लोग जो है वो बताया ना स्टार्ट कर देंगे किसी दूसरे मुद्दे पर। अब किस मुद्दे पे बात करना कर रहे होंगे आपको पता ही होगा, मैं उस पर टॉपिक पे नहीं छेड़ूंगा। लेकिन आप देखिए बहुत जगहों पे जब चर्चा होती है तो टेलीविजन चैनल या इन सब पे तो चर्चा होती है किस पे और चल, चलने लगती है किस पे। हमको लग रहा है अपना डिस्टर्ब करना ही पड़ेगा, लो अब डिस्टर्ब कर दिए, अभी हमको जानते हैं सेट करने में बड़ा समय लगेगा, लो भाई हम सेट ही कर देते हैं, अब बिल्कुल बड़ा दिखेगा, ठीक, घबराओ नहीं है, एक सेकेंड, अब देखते हैं कैसे नहीं बड़ा दिखता है। अब ठीक है, अब बिल्कुल ठीक हो गया होगा। ऑनलाइन ऑफलाइन कोई मतलब नहीं, ऑनलाइन वाले जितने लोग सपोर्ट किए हैं हमको अच्छा नहीं लगता है ऑनलाइन, क्योंकि अगर उसमें हम लोग क्या करते थे, मैथ वगैरह क्वेश्चन रहते थे या साइंस के क्वेश्चन रहते थे, तो जब यहाँ पेपर पढ़े इसी पे गुणा भाग करना स्टार्ट करते थे, आंसर मिला तुरंत उसी जगह गोली आ देते थे। अब ऑनलाइन में एक ठो पेपर शीट मिलता है आप लोगों को, उसको लेकर करके नीचे कुछ नहीं रहता है, पेन चलाएंगे पेनों छटकता रहता है। एक बार वहां क्वेश्चन देखिए तो एक बार उसका यहाँ सेटिंग बनाइए, फिर सॉल्व कीजिए तब करिए। ऑनलाइन वाले ऑफलाइन में क्या होता था कि सीधे पेपर पे ही करना स्टार्ट। दूसरी चीज, जो ओ एम आर सीट मिलती थी इसकी कम से कम एक कार्बन कॉपी मिल जाती थी, अगर आपके साथ कुछ गलत होता है तो आप इसको लेकर करके आगे चले जाते थे। अब ऑनलाइन को पूर्णतया शुद्ध मान लिया गया है। हाँ, अभी सुनने में आया है कि कुछ लोग वोट डालने गए थे, उसमें अंगूठा लगवाया गया और पैसा अकाउंट से बाहर हो गया, अकाउंट मतलब पैसा कट गया है, ये सोचो। तो ऐसा बहुत जगहों पे खुरापात, ज़्यादा डिजिटल, हमको इतना ज़्यादा डिजिटल पता नहीं क्यों थोड़ा डर लगता है इतना ज़्यादा डिजिटलीकरण पे। ठीक, चलो देखते हैं। अभी देखो क्वेश्चन ना इधर उधर हो जाएगा, सब कटने लगेगा। चलो इसको देखो, भर्तृहरि रचितम वाक्यपदीयम संबद्धम अस्ति। इतना बड़ा हम जबकि खुद ही अपने हिसाब से बना करके लेके आए हैं, हमारे हिसाब से तो दिख रहा है। भर्तृहरि रचितम वाक्यपदीयम संबद्धम अस्ति। अब इनके द्वारा रचित वाक्य पदीय संबंधित है किससे? प्रश्न संख्या छप्पन बताना किससे संबंधित है? व्याकरण दर्शन से है। ठीक, अष्टाध्याय सूत्र व्याख्या नहीं, महाभाष्य नहीं, काव्यशास्त्र नहीं, व्याकरण दर्शन से। नेक्स्ट क्वेश्चन लो, अब लो फिर हमको खिसकाना पड़ेगा इसको। अब आया, कितना एडजस्टमेंट करें, चलो अब हो गया है। डाटा अधिक रहता है वो इसलिए ऐसा होता है, बड़े क्वेश्चन है ना। पाठ्यचर्यायाः ऊर्ध्वगामी प्रतिमानन इत्यनेन अभिप्रायः अस्ति। इससे क्या अभिप्राय है? ऊर्ध्वगामी प्रतिमान, इससे क्या मतलब है, इससे क्या आप समझते हो? ठीक, बताओ। परेशान कर रहे हैं बार बार, हमको इधर उधर करना पड़ रहा है। ठीक है, हाँ हाँ आगे चल रहे हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन। पाठ्यचर्या में ऊर्ध्वगामी प्रतिमान से क्या मतलब है, इससे क्या मतलब है? छात्राः मुक्त वातावरणे वैविध्यपूर्ण गतिविधिषु भागम स्वीकृत्य पठेयुः। छात्र मुक्त वातावरण में विविधपूर्ण गतिविधियों में भाग कर करके स्वीकार कर करके उसको पढ़ना चाहिए उसको। हाँ, बात तो सही लग रही है। छात्रा भविष्योन्मुखी विषयान पठेयुः, भविष्य से संबंधित विषयों को पढ़ना चाहिए। अब यहाँ पर जो है ऊर्ध्वगामी प्रतिमान ए या बी, चलिए देखते हैं।
आवश्यकता आधारित दूरगामी शिक्षण, आवश्यकता दूरगामी या भविष्य, ये दोनों अगर अगर एक सही है तो दूरगामी का मतलब भविष्योन्मुखी, तो ये दोनों इसका मतलब गलत हो जाएंगे क्योंकि दोनों नहीं सही है, क्योंकि दोनों एक एक दूसरे के साथ सपोर्ट करेंगे, दो ऑप्शन सही है ये नहीं इसमें। छात्राः मुक्त या आनंदपूर्वकम किमपि पठेयुः, नहीं कुछ भी पढ़े आनंदपूर्वक मुक्त रूप से, इससे अच्छा ज्यादा होगा। आप ये करो कि छात्र मुक्त वातावरण में विविध पूर्ण गति गतिविधियों में भाग लेवे और उस भाग को स्वीकार करके पढ़े। जो विविध पूर्ण गतिविधियों में भाग लेगा, स्वीकार कर करके उसको पढ़ेगा, मतलब उसमें पार्टिसिपेट करेगा और पढ़ेगा सीखेगा, तो निश्चित तरीके से वह कुछ और आगे निकलेगा ही निकलेगा, बच्चा उसमें एक्टिव रहेगा और जिसमें बच्चा एक्टिव रहता है वो ज़्यादा लाभकारी, ज़्यादा अच्छा माना जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। लो फिर आया ये। अब इस वाले में देखो क्या है, मानवतावादी उपागम इत्यनेन अभिप्रायः अस्ति। मानवतावादी उपागम इससे अभिप्राय है, इससे अभिप्राय है, मानवतावादी उपागम से क्या अभिप्राय है? अब बताओ इसमें इससे क्या अभिप्राय है, इससे क्या अभिप्राय है? नूतन संदर्भेषु, नए संदर्भों में अधिगत मन सीखी हुई सामग्री नाम संकल्पना नाम सिद्धांता नाम अनुप्रयोग। नए संदर्भों में सीखी गई सामग्रियों, संकल्पनाओं, सिद्धांतों का अनुप्रयोग, अन्वेषणात्मकी माने खोज खोजने वाली प्रक्रिया, या फिर अधिगत संकल्पना प्रस्तुतिकरण, सीखी हुई संकल्पनाओं का प्रस्तुतिकरण, या विशिष्ट लक्षण युक्त विभिन्न शैक्षणिक शैक्षिक विषयेषु नैपुण्यम, विभिन्न लक्षण से युक्त विभिन्न शैक्षिक विषयों में निपुणता। प्रश्न संख्या अट्ठावन में जो सही होगा मानवतावादी उपागम, सबसे ज्यादा ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि नए संदर्भों में सीखी हुई सामग्रियों, संकल्पनाओं, सिद्धांतों का अनुप्रयोग। ठीक, बच्चा यहाँ पर प्रयोग भी करेगा, सीखेगा अच्छा, तो यह वाला ए आपका करेक्ट हो जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। विशिष्ट आवश्यकता कक्षा इति संबद्धा भवति। विशिष्ट आवश्यकता वाली कक्षा संबंधित है किससे? पृथक व्यवस्थित कक्षा से, या विभिन्न योग्यता युक्त योग्यता युक्त छात्र कक्षा से, या अतिरिक्त अध्यापक युक्त व्यवस्था से, या सुसज्जित कक्षा व्यवस्था से। माने विशिष्ट आवश्यकता वाली कक्षा से क्या मतलब है, क्या मतलब है आप बताएं, इसमें क्या करेक्ट बैठेगा? थोड़ा फास्ट जल्दी करो। प्रश्न संख्या उनसठ, क्या मिल गया आपको कि विभिन्न योग्यता युक्त छात्र कक्षा रहे वह विशिष्ट आवश्यकता वाली कक्षा कही जा सकती है। मतलब उसमें अलग अलग योग्यता वाले बच्चों का भी समाधान हो जाए, ऐसा ना हो कि बेचारे जाने। अतिरिक्त अध्यापक से कोई मतलब नहीं, सुसज्जित व्यवस्था कर लीजिए, पता चला कि पढ़ाई का कोई व्यवस्था नहीं है, सुसज्जित व्यवस्था। यहाँ पे अब थोड़ा हम कोशिश करेंगे कि आगे स्लाइड में ना ये सब जो ऑप्शन है इसके नीचे रख देंगे, नीचे रख देंगे तो कुछ जगह मिल जाएगा इसको और अच्छे से मतलब दिखाने के लिए। ठीक, हमको लग रहा है कि ये वाला काम अच्छा रहेगा। पूर्ववाचन गतिविधि इत्यस्य प्रमुखोद्देश्यः अस्ति। पूर्ववाचन गतिविधि इसका प्रमुख उद्देश्य है क्या? इसका प्रमुख उद्देश्य है किससे, क्या उद्देश्य है भाई इसका, इसका क्या उद्देश्य है?
क्या उद्देश्य है बताओ? पूर्ववाचन गतिविधि इत्यस्य प्रमुखोद्देश्यः अस्ति। छात्राणां ज्ञान वृद्धि, पाठे रुचिवर्धनम, आनंद प्रदान प्रदानम, अनुभवानां ज्ञानम, नूतन शब्दानां पाठनम। प्रश्न संख्या साठ, उत्तर क्या आएगा? पूर्ववाचन गतिविधि का क्या क्यों किया जाता है भाई? इसीलिए क्या आता है ताकि पाठ में रुचि बनी रहे, बच्चा जो है, बच्चे अगर रुचि बनी रहती है तो वह अच्छा पढ़ लेगा, अच्छा कर लेगा। तो यह वाला राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अब साठ क्वेश्चन हम लोग मतलब आगे के इस इधर से जो क्वेश्चन थे पेडागॉजी वाले उसको हम लोग कर लिए। अब हम लोग चलेंगे करेंगे गद्यांश और पद्यांश। जो गद्यांश वाले दिए जाते हैं वह लैंग्वेज टू में दो गद्यांश आते हैं और लैंग्वेज वन में क्या होता है कि एक गद्य के साथ में एक श्लोक, एक या दो श्लोक आ जाता है। तो चलिए हम लोग इसको पढ़ते हैं। अधोलिखितम गद्यांशम पठित्वा तदआधारित प्रश्नानां प्रदत्तेषु, हाँ, मतलब दिए गए, थोड़ा सा बढ़ सकता है यह, हाँ, अधोलिखित गद्यांशम पठित्वा तदआधारित प्रश्नानां प्रदत्तेषु प्रश्न संख्या इकतीस से छत्तीस समुचितम उत्तरम चित्वा लिखत। करें, इसको पढ़िए, इस पर आधारित प्रश्न दिए गए हैं, उसको उसको पढ़ करके जो समुचित उत्तर हो उसको आप यहाँ पर दीजिए। ध्यान से पढ़िएगा, यही पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है, कहानी पढ़ने से। महर्षि आरुणे पुत्र श्वेतकेतु आसीत। महर्षि आरुणि के पुत्र श्वेतकेतु थे। ध्यान देना, आरुणि के पुत्र थे श्वेतकेतु। क्वेश्चन पूछ सकता है कि इनके पुत्र का क्या नाम था, तो यहाँ ध्यान देना। द्वादश वर्षीयम तम पुत्रम पिता आरुणि उवाच। बारह वर्ष की अवस्था में वे अपने पुत्र से बोलते हैं, आरुणि बोलते हैं श्वेतकेतु से कि हे श्वेतकेतु, गुरुम प्रति गच्छ, गुरु के पास जाओ। पूछेंगे गच्छ में कौन सा लकार है, गुरु के पास जाओ आज्ञार्थ है, इसका मतलब लोट लकार होगा ना। हे श्वेतकेतु गुरुम प्रति गच्छ, गुरु के पास जाओ, किसके लिए? अध्ययनार्थम, अध्ययन के लिए। यतः सौम्य, यही सही है, इसमें तुम तुमको जाना चाहिए, तुम जाओ। अस्मत् कुलीनः अनधित्य अनधित्य, अनअधित्य मतलब जो न पढ़ा हो, हमारे ऐस, हमारे कुल में ऐसा कोई नहीं है जो न पढ़ा हो, ठीक, अर्थात तुम भी अब पढ़ने लायक हो गए हो, जाओ पढ़ने, यहाँ गुल्ली डंडा ना खेलो। सह पुत्र आचार्यम उपेत्य यावत चतुर्विंशति वर्षीय अभवत तावत सह सर्वान वेदान सार्थान आदित्य पितुः सकाशम आगच्छत। अब वो कह रहे हैं कि वह आचार्य के पास जब गया तो वह पुत्र आचार्य से चतुर्विंशति वर्षीय, चौबीस वर्ष होते होते, ठीक है, क्या किया, सारे विषयों को पढ़ कर करके, सारे वेद पुराण सबको पढ़ कर करके पिता के पास में ससमय वापस आ गया। सह च सर्वश्रेष्ठ अहम, वह और सर्वश्रेष्ठ अहम मतलब मैं सर्वश्रेष्ठ हूं, ऐसा वह मानने लगा। वो ऐसा मान मान कर करके उसका स्वभाव उद्धत हो गया। उद्धत होने का मतलब कि जो उसकी जो उसके अंदर तेज था वो वो धीरे धीरे कम होने लगा। इसका मतलब जो वही था घमंडी होने लगा, इसका मतलब ना। एवं भूतम पुत्र, ऐसा हुआ पुत्रम दृष्टवा, ऐसा पुत्र को ऐसा हुआ देख करके पिता बोले, हे श्वेत केतो, कहते उपाध्यायात अतिशय प्राप्त हति न त्वम कुलानुरूपम उद्धतः असि। तुमको तुम्हारे गुरुजी इतना अधिक क्या प्राप्त करवा दिए या क्या पढ़ा दिए जिसको तुम पा कर कर करके तुम कुल के अनुरूप न हो करके कुल के अनुरूप उद्धत हुए। मतलब यहाँ पे होता अनुद्धत, यहाँ उद्धत, मतलब तुम्हारा वही बात है तुम घमंडी कैसे हो गए। जानास किम तत् एन श्रुतेन अन्यत अश्रुतम, क्या जान गए तुम जो नहीं सुनना चाहिए उसको तुम क्या सुन लिए, मतलब जो नहीं सुना जा सकता उसको तुम सुन के आए हो, क्या ऐसा है। श्रुतम भवति। अमतम मतम माने वह जो जिस पर मत नहीं होना चाहिए उस पर मत बैठ गया, मतलब जिस पर सहमति नहीं आज तक बनी कि लोग कहते हैं ना कि आ, मान के चलो कि चोरी नहीं करना चाहिए, तो कैसे ये हो गया कि चोरी करना चाहिए आज कैसे हो गया, मतलब वही बात है कि जिसको लोग ना माने, जिस पर मत न बैठता उस वो मत मत के अनुसार कैसे हो गया। अविज्ञातम च विज्ञातम, जो जिसको जाना नहीं जा सकता था वो क्या क्या जान लिए तुम बताओ, इतना ज्यादा गुंडई करने लगे। एतद अद्भुतम प्रश्नम पृच्छ्वा पृच्छति कथम इति। अब ऐसा जब सुन, सुना आ, जब सुना तो कहा भाई ये सब कुछ नहीं हो पाया मुझसे कि मतलब वही ना तुम पढ़ करके आए हो जो पढ़ना चाहिए, जो सीखना चाहिए, जो और लोग पढ़ करके आए होंगे वही ना तुम पढ़ के आए हो कि तुम कुछ अलग से ऐसा चीज पढ़ के आए हो जो जो तुम तुम ही केवल पढ़ के आए हो। हाँ? पढ़ के आए हो, गुंडाई ना करो, चुपचाप घर का काम धंधा करो, जो करना है वो करो, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है इकतीस, उद्धत स्वभाव कह अभवत, माने बेचारा पढ़ के आया, सोचा हम बहुत कुछ जान गए लेकिन सब व्यर्थ हो गया। इकतीस में आओ, कह रहे हैं उद्धत स्वभाव कह अभवत, उद्धत स्वभाव किसका हो गया था, तो ये हो गया था श्वेत केतु का। किसका हो गया, श्वेत केतु का स्वभाव क्या हो गया, उद्धत हो गया। ठीक, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं ध्यान से। कह रहे हैं कि मन्यमानः इति पदे प्रत्ययः अस्ति, इसमें बताओ कौन सा प्रत्यय है। मन्यमानः, मानः लिखा ना, मानः, तो प्रश्न संख्या बत्तीस में क्या हो जाएगा, बत्तीस में बताओ। सानच में आन बचता है वही मान बना गया है क्या, सानच में तवत में तवत तवत बन जाएगा, अनियर में अनिय सत में अत अन अन बनेगा, एसी वाला आप करेक्ट करो। ठीक, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। उवाच, इति क्रियापदस्य कर्तृपदम। अब बताओ, यहाँ लिखा गया द्वादश वर्षीयम तम पुत्रम पिता आरुणि उवाच, तो यहाँ पे कौन करता है, कर्ता कौन है? जो क्रिया को करे वही करता है, तो बोलने का कार्य पिता कर रहे हैं आरुणि, तो इसलिए यहाँ पे क्या हो जाना चाहिए, पिता ना, पिता आरुणि। तो यहाँ पिता अगर ऑप्शन दिया गया है तो तैंतीस में आप आंसर क्या करोगे, बी को करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पितुः इति पदे विभक्ति अस्ति। बहुत सही, बहुत सही नारायण, बहुत अच्छा। अब यहाँ पे देखो ध्यान से, अब ऐसे आप करोगे तो पितुः दो जगहों पे आता है, कहाँ कहाँ आता है और दोनों ऑप्शन दिया है कि पिता पितरम पित्रा पित्रे, पितुः पितुः माने पंचमी षष्ठी, पितुः पितुः पितरी हे पितः, ऐसा ऑप्शन बहुत कम देखने को मिलता है। अब सोचो यहाँ पर कि पंचमी भी ऑप्शन दिया, षष्ठी भी, अब क्या सही होगा? अब चलो पैसेज के पास, पैसेज बताएगा कि आ, क्या सही होना चाहिए। स सर्वा में पितुः स काशम, पिता के पास वह वापस लौटाया। जब पिता के पास आ रहा है तो पिता से दूर तो जा नहीं रहा है, तो पंचमी होगा नहीं, इसका मतलब किसके अंतर्गत आ जाएगा यह षष्ठी, किसमें आ जाएगा षष्ठी। ध्यान देना पितुः पितुः दोनों में बनता है, पंचमी में भी और षष्ठी में, लेकिन इस गद्यांश के आधार पर पितुः में षष्ठी विभक्ति होगा। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट पर, गच्छ इति क्रियापदे लकारः अस्ति। इस क्रियापद में लकार क्या होगा बताओ। अभी जब हम पढ़ा रहे थे तो बताए थे कि इसमें लकार क्या होगा। उसमें क्या कहा गया कि पिता बोले कि हे श्वेतकेतु, श्वेतकेतु गुरुम प्रतिगच्छ, गुरु के पास जाओ, गुरु के पास जाओ, गुरु की ओर जाओ। गच्छ आज्ञार्थक है, लोट लकार बनेगा, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका सही, क्या सही हो जाएगा, लोट लकार, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, पैंतीस का ए। बस आप करते करते धीरे धीरे खुद ही प्रैक्टिस बन जाएगी आपको। उद्धत स्वभाव पदे समास अस्ति, स्वभाव कैसा हो गया, उद्धत हो गया, तो उद्धत क्या है, क्या है, स्वभाव की विशेषता बता रहा है, यही ना। तो अब उद्धत स्वभाव है, लेकिन एक चीज और ध्यान देना, मन्यमाना उद्धत स्वभाव अभवत, अहम सर्वश्रेष्ठ अहम इति मन्यमानः उद्धत स्वभाव अभवत। यहाँ पर जो है अगर केवल उद्धत स्वभाव होता, उद्धत स्वभावम ना, यहाँ पे आदमी स्वभाव बना रहा है, बहुव्रीहि समास बनेगा। जैसे पीताम्बर है, पीताम्बर यह हो जाए और एक हो जाए पीताम्बरम, पीताम्बरम, तो यह देखो यहाँ पर तो आपका जाएगा दूसरा कर्मधारा में, ठीक, तत्पुरुष लगा देते आप उसी में, क्योंकि तत्पुरुष के अंदर कर्मधारय आता है तो आप लगाते, लेकिन यहाँ पर पीताम्बर जैसा रूप बन गया, उद्धत स्वभाव, उद्धत स्वभाव वाला, उद्धत स्वभाव, जहां वाला वाली का अर्थ आए वहां पर बहुव्रीहि समास हो जाएगा। इसको थोड़ा ध्यान से समझ लेना, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा बहुव्रीहि समास।
अदरवाइज केवल उद्धत स्वभावम होता, ऐसा कुछ होता तब तत्पुरुष बन, तब केवल स्वभाव के बारे में बताता, लेकिन यहाँ उद्धत स्वभाव वाला हुए माने उद्धत स्वभाव वाले हो गए तुम, तो उद्धत स्वभाव वाला वाला वाली का अर्थ अगर आएगा तो वहां बहुव्रीहि लगाना। नेक्स्ट वाला पैसेज आपके सामने प्रदर्शित हो रहा है। अब फिर से पैसेज पढ़ेंगे, उसके बाद सॉल्व करेंगे। ठीक, अधोलिखितं गद्यांशं पठित्वा तदाधारित प्रश्नानां प्रदत्तेषु प्रश्न संख्या सैंतालीस सैंतीस से पैंतालीस समुचितम उत्तरा उत्तरम चित्वा लिखत। अधोलिखित नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़ करके उस पर आधारित दिए गए प्रश्नों को सैंतीस से पैंतालीस तक जो प्रश्न है उसको पढ़ करके सही जो सबसे अच्छी अच्छी जो उत्तर लगे उसको लिख। अब यहाँ पर जो ये गद्यांश है बड़ा अच्छा लगा हमको, बहुत अच्छा गद्यांश लगा यह। ठीक, क्या है? संप्रति शिक्षा संस्थासु प्रचलितस्य संस्कृत शिक्षण विधेः अयं परिणामः दृश्यते यत् बहूनि वर्षाणि संस्कृतम् अधीत्य अपि संस्कृत छात्राः संस्कृत भाषाया भाषया एव स्वविचारान् प्रकटयितुम् असमर्थाः। संप्रति माने आजकल देखा जाए शिक्षा संस्थाओं में प्रचलित प्रचलित जो है शिक्षण विधि उसका परिणाम दिखाई देता है। माने आजकल शिक्षा संस्थाओं में प्रचलित शिक्षण जो संस्कृत शिक्षण का परिणाम है वह दिखाई दे रहा है, दिखाई देता है। यत बहूनि वर्षाणि संस्कृतम, यहाँ पे बहुत वर्षों से संस्कृत को अधीत्य अभी संस्कृत छात्रा संस्कृत भाषा एवं स्वविचारान् प्रकटयितुम असमर्था। माने संस्कृत के छात्र अभी भी बहुत बहुत समय से संस्कृत पढ़ रहे हैं, लेकिन फिर भी संस्कृत को अधिकृत कर करके संस्कृत में अपने भाव को, अपने विचार को प्रकट करने में असमर्थ हो रहे हैं। लेखने अपि तेषां नैपुण्यम न दृश्यते, लेखन में भी उनकी निपुणता नहीं दिखाई दे रही है, अर्थात कहीं न कहीं कमी है। कारणम किम, क्या कारण हो सकता है? स्पष्टमेव यत् प्रचलित विधिषु संस्कृतम संस्कृतेन न पाठ्यते। ये इसका स्पष्ट यही है, इसका कारण यही हो सकता है कि जो प्रचलित विधि है वहां पे संस्कृत को संस्कृत में नहीं पढ़ाया जा रहा है, ना अपितु अन्य भाषा में पढ़ाया जा रहा है, जैसे अपने हिंदी भाषा में या जो लोग उसको समझते होंगे उस, उस भाषा में, उनकी मातृभाषा में बताया जा रहा है। जबकि संस्कृत क्लास में संस्कृत अधिक उपयोग किया जाए, अंग्रेजी क्लास में अगर अधिक अंग्रेजी उपयोग किया जाए तो शुरुआती दौर में तो परेशानी होगी, लेकिन एक अच्छा परिणाम निकल करके आएगा कुछ दिनों में। ठीक, अब अब तो जब तक ये ओपन प्लेटफॉर्म हो गया है, उसमें जिसमें जो लोग पढ़ना पसंद करते हैं उसको उसमें पढ़ाया जा रहा है। तो अब जो है कार्य हरे वाले भाषा में लोग पढ़ने लगे हैं। तो अब यूट्यूब वगैरह देखोगे तो बहुत सारे लोग हैं जो एकदम गंवार भाषाओं का प्रयोग करते हैं, उनकी स्टैंडर्ड लैंग्वेज तो बिल्कुल नहीं लगती है, लेकिन फिर भी क्लासेस में बहुत सारे लोग रहेंगे तो बहुत सारे लोग हैं तो सफल हैं ना, बहुत सारा बदलता जा रहा है। तो ये चीज देखिए, संस्कृत पाठ्य पुस्तकगत पाठानाम अनुवाद, संस्कृत पाठ्यगत जो पुस्तक है उसका अनुवाद ही संस्कृत शिक्षण हो गया है, इसी का उद्देश्य यह स्वीकार कर लिया गया है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। छात्राः संस्कृतेन संभाषणस्य संस्कृत श्रवणस्य वा अवसरान् एव न प्राप्नुवन्तु।
छात्र जो है संस्कृत में संभाषण, संस्कृत में श्रवण या इन सभी का जो है संभाषण या श्रवण जो भी है, गोष्ठी वगैरह, इन सब का अवसर इनको नहीं मिल रहा है, जिसकी वजह से वो उसका सही प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं और सही तरीके से उनका विकास उस भाषा में नहीं हो पा रहा है, चाहे वो जो भी भाषा हो, अगर उस भाषा में नहीं हो रहा तो नहीं हो पाएगा। इसलिए कहा था लक्ष्य भाषा का प्रयोग करें। कुत्र तदा संस्कृत शिक्षणम, तब बताइए कहाँ संस्कृत शिक्षण है, कैसे किस तरीके से होना चाहिए? जब जब संस्कृत हो ही नहीं रहा है तो कैसे होगा? स्पष्टमेव यत इदं संस्कृत शिक्षणम न, स्पष्ट स्पष्ट रूप से देखा जाए तो यह संस्कृत शिक्षण नहीं है। महान चिंतायाः विषय है, ऐसा यह महान चिंता का विषय है। संस्कृत पाठन विधौ एषः दोषः दूरीकरणीयः, संस्कृत पाठन विधि विधि यह है यह, इसमें इस दो, इस दोष को दूरी करना दूर करना चाहिए। इति अस्माकम एवं महत्वपूर्ण कर्तव्यम, यह हमारी महत्वपूर्ण कर्तव्य होना चाहिए, ऐसा दिया गया है। चलिए इस आधार पर सैंतीस में संस्कृत शिक्षणाय किम आवश्यकम, संस्कृत शिक्षण के लिए क्या आवश्यक है? संभाषणम नियम, हम बताएं एक चीज और आपको, संस्कृत में लोगों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है ना, जिसके लिए लोग संस्कृत नहीं पढ़ रहे हैं, जिसलिए संस्कृत की यह हाल हुई है। अगर संस्कृत में लोगों को रोजगार मिले तो सभी लोग संस्कृत पढ़ें अच्छे से और अच्छे विद्वान हों और बहुत बेहतरीन रिजल्ट भी आए और बहुत संस्कृत के अच्छे अच्छे लोग जानने वाले हो जाए, बच्चे भी जानने लगेंगे। रोजगार का कोई मजबूत साधन नहीं बना है। संस्कृत शिक्षणाय किम आवश्यकम, पहले राजा लोग जो है विद्वानों का को संरक्षण देते थे, विद्वानों को की देखभाल के लिए पूरी धनराशि सप्लाई मतलब जो भी होता था इनको सारी सुविधाएं देते थे। और आजकल तो पता लगा कि इनको ही हमारे राजा तो कहते हैं सबसे अधिक जो है पेमेंट टीचर ही पा रहा है, हाँ सबसे अधिक पेमेंट। हमको लग रहा है कि आगे पेमेंट में पे टेंशन पड़ी है, टीचर पूरे ज़िंदगी भर करे अस्सी पचहत्तर साल तक ऐसे ही तो जा करके दस साल नौकरी करे तो पता चला क्या कोई पढ़ेगा। जब जो जब इसी तरीके की बात आने लगेगी तो संरक्षण नहीं मिलेगा विद्वानों को, तो कोई क्यों पढ़ेगा पढ़ाएगा। हम्म? संस्कृत शिक्षणाय किम आवश्यकम, संस्कृत शिक्षण क्यों आवश्यक है, क्यों बताइए क्यों? संभाषण के लिए ना, संस्कृत सॉरी संस्कृत शिक्षण के लिए, संस्कृत शिक्षण नहीं, संस्कृत शिक्षण के लिए क्या आवश्यक है? संभाषण। यहाँ पे साफ साफ दे दिया गया है, संस्कृतेन संभाषण संस्कृत श्रवण सेवा अवसरान एवं न प्राप्नुवन्ति, अगर यहीं प्राप्त होने लगे तो काम बन जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन लो। अधुना यहाँ पे लोग जो है कोई 18 साल से काम करना स्टार्ट कर रहा है, कुछ उसको अपना कर रहा है, कोई 18 साल से 35 साल मतलब 15 साल 18 साल जो है पढ़ कर करके जा रहा है, नौकरी पा रहा है, थोड़ा पेमेंट अगर उसको चाहिए। भाई जो लोग जॉब जो लोग नौकरी करने लगे, कोई मास्टर हो जाएगा तो अब खेती क्यारी तो कर नहीं पाएगा, समय नहीं मिल पाएगा उसको, तो उसको तो सब चीज खरीदना ही पड़ेगा ना। और विद्वान की कीमत जो है एक लेबर से तुलना की जाएगी उसकी, और ऐसे तुलना करने वाले भी बड़े विद्वान हैं, हैं?
वही अब हम कुछ ज्यादा नहीं बोलेंगे, लेकिन ये कष्ट कष्ट का विषय है कि एक अज्ञानी व्यक्ति एक ज्ञानी वाले व्यक्ति की तुलना अज्ञानी से करवा रहा है और अज्ञानी को मूर्ख मतलब अज्ञानी जो उसको वरिष्ठ और जो ज्ञानी है उसको मूर्ख बता रहा है। हाँ, क्यों देखो पढ़ लिख करके बेवकूफ हैं, नहीं कर रहे हैं। अरे जब बिना पढ़े लिखे वही कर सकते हैं तो तुम बिना पढ़े लिखे ही उसको काम क्यों नहीं देते? जब पढ़ा लिखा तो दो काम उसको। अधुना इत्यर्थे अत्र किम पदम प्रयुक्तम। अधुना मतलब अधुना माने संप्रति ही होता है, हम साफ साफ बताएं यहाँ पर यही है, संप्रति माने आज के समय में, अभी, तो यह वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो उनतालीस, इसमें बताओ क्या करेक्ट होगा इस प्रश्न का उत्तर। कोई आज शेयर लग रहा है बढ़िया से नहीं किया। अद्यत्वे, या हो सकता है समय, इस समय पे लोग बाहर हों, काम धंधे में अपने मस्त में हों, लगे हों, हैं? तो बहुत सारे लोग अभी बाहर होंगे, कुछ ही लोग होंगे जो वास्तव में रुक करके तैयारी कर रहे होंगे, वहीं इस समय पे मिल पाएंगे। अद्यत्वे संस्कृत पाठनार्थम प्रायः कस्याः भाषायाः प्रयोगः माध्यम रूपेण न क्रियते। अद्यत्वे संस्कृत पाठनार्थम, आज के समय में देखा जाए तो संस्कृत संस्कृत पढ़ाने के लिए प्रायः किस भाषा का प्रयोग माध्यम रूप में नहीं किया जा रहा है, किस भाषा? प्रश्न संख्या उनतालीस, थर्टी नाइन, आंसर आएगा सी। संस्कृत पढ़ाने के लिए आज के समय में संस्कृत नहीं प्रयोग किया जा रहा है, जिसकी वजह से लोग संस्कृत ठीक से नहीं बोल पा रहे हैं, नहीं लिख पा रहे हैं संस्कृत। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधीत्य इति पदे कह उपसर्ग। अधीत्य में बताओ कौन सा उपसर्ग है। उपसर्ग तो बहुत क्लियर है, अधि। अगर इसमें पूछते हैं प्रत्यय तब घबरा। अच्छा, कुछ लोग पढ़ते हैं उपसर्ग है, दिमाग में आता है, लेप को ठीक देते हैं, टिक कर देते हैं। कई बार एक बार हमसे भी हुआ है, पढ़ते उपसर्ग है, दिमाग में आ रहा है कि अरे इसमें तो लेप प्रत्यय दिया गया, कट से लेप मार देते हैं, लेकिन इसमें पूछा रहता है उपसर्ग, ध्यान से पढ़ के करोगे तब ठीक, जल्दबाजी में गड़बड़ा जाता है फिर। और जब टोके दिए गलत हो ही गया तो फिर वो फिर दस काला करो गोला करो कोई मतलब नहीं। अस्मिन् अनुच्छेदे दृश्यते इति क्रियापदस्य किम कर्तृपदम प्रयुक्तम। अब बताओ दृश्यते यहाँ पे है, अब बताओ यहाँ पर इस दृश्यते के लिए कौन सा आ, कर्ता आवश्यक रहेगा। लेखने अपि तेषां नैपुण्यम न दृश्यते, लेखन में भी इनकी निपुणता नहीं दिखाई देती है। लेखने नैपुण्यम छात्राः या तेषाम, तो यहाँ पे कर्ता क्या बनना चाहिए। हालांकि यहाँ पर थोड़ी सी भ्रांति जरूर होगी कि इसमें क्या होना चाहिए ना, कर्तृपदम, क्रियापद का कर्तृपद या तो छात्रा लगाएं या तो तेसा, भाई छात्रों में नहीं दिखाई दे रही तो तेषाम अगर करें तो एग्जैक्टली उस लाइन में जाके बैठ जाता है, छात्रा अलग। बची बात दृश्यते क्रियापद से, यहाँ पे विशेषण पदम अगर करें कि आ, क्या होगा तो निपुणता कह सकते हैं कि छात्रों में निपुणता, ठीक, रिजल्ट। लेकिन इसके ऑप्शन में कुछ किताबों में भी छापे हो तो बिल्कुल सेट नहीं हो पाएगा। कर्ता निपुणता थोड़ी ना होता है, करें नैपुण्यम न निपुणता नहीं दिखाई देती, निपुणता कोई आदमी है क्या? तेषाम, तेषाम भी नहीं होगा क्योंकि ये तो संबंध वाला हो जाएगा। हालांकि हमको लग रहा है नैपुण्यम में ही ले लो, यहाँ पर ये भले से आदमी वगैरह नहीं है लेकिन काम तो यही कर रहा है।
ठीक, निपुण नैपुण्यम लो, क्योंकि अब यहाँ पर उनमें नहीं दिखाई देता, क्या नहीं दिखाई देता, कौन नहीं दिखाई देता, निपुणता नहीं दिखाई देती। बी को ही करो, बहुत सहज में नहीं बन रहा है लेकिन बी ही करेक्ट करो, ना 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 ए नहीं, बी ही करो, बी करो, बी, ठीक। और तेसाम सब सब कुछ करोगे तो ये तो चला जाएगा दूसरे में ना, जैसे राम की, श्याम की, राम में विद्या की उपस्थिति, राम में ज्ञान की उपस्थिति, उपस्थिति है किसकी, ज्ञान की, किसमें, राम में, तो राम में राम तो कर्ता बन नहीं पाएगा फिर ना। हाँ, इस तरीके से कार्य को करने वाला या फिर ऐसा दिखाई देता है, कौन नहीं दिखाई। हालांकि क्या से करोगे तो यह तो जैसे होता है कि राम आम खाता है, राम आम खाता है, हम पूछे क्या खाता है, आम खाता है। तो अगर यहाँ पे देखें कि आम खाता है, हालांकि न दृश्यते, तो नैपुण्यम ही लीजिए, नैपुण्यम ज्यादा सही बैठ रहा है। क्या नहीं, कौन नहीं दिखाता है, नैपुण्यम नहीं दिखाता है, नैपुण्यम लिख लीजिए, जैसा है ऑप्शन उसी के अनुसार चलिए। कर्तव्यम इति पदे कह प्रत्ययः, विद्वान जन पिछले वाले क्वेश्चन पे कमेंट कर सकते हैं, ठीक, विद्वान जन पिछले वाले क्वेश्चन पर कर सकते हैं। जहां दिक्कत है वहां सोच ही नहीं रहे हैं, जहां नहीं दिक्कत है उस वाले पॉइंट पर आप लोग अनावश्यक सोच रहे हैं, ठीक। आगे देखते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे, इस वाले पे कर्तव्यम इति पदे कह प्रत्यय, यहाँ लिखो व्य, व्य लगा है ना, व्य किसमें बचेगा, तव्य कोई नहीं होता, तव्यत प्रत्यय होता है, तो क्या हो जाएगा, बयालीस का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तव्यत अनियर में अनीय शेष बचता है, जैसे करणीय, पठनीय ऐसा, और यहाँ तव्य व्य शेष बचता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इस प्रश्न में आओ। अतः त प्रत्यय कस्मिन् पदे प्रयुक्तः, त प्रत्यय वाला किसमें लगा है, यहाँ देखो अधित्य ये तो है नहीं, भी पढ़े पीछे, त्व लगा है, त नहीं त्व लगा है, ये भी अपि तुम्हें भी नहीं है। यहाँ देखो स्वीकृत, कृतः कृता कृतम आप लोग पढ़े होंगे ना, कृतः कृता कृतम, प्रश्न संख्या तिरालीस, उत्तर हो जाएगा ए। चौवालीस में आ जाओ, अत्र संधियुक्तम पदम किम, किसमें संधि हुई है, संस्कृत पाठ्य पुस्तक गत पाठानाम ना, ये तो केवल बस पास पास कर दिया गया है। अन्य भाषा इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। पाठन विधौ इसमें भी नहीं है। संस्कृत छात्रा यहाँ पे हुआ देखा, संस्कृत छात्रा च की च आ गया यहाँ बीच में देखो, संस्कृत छात्रा, संस्कृत छात्रा, ठीक, इस वाला ध्यान देना, यहाँ पर च आया है, जैसे वृक्ष वृक्षाया, वृक्षाया उसके बीच में च आ जाता है, ठीक, तो इस तरीके से यहाँ पे हो जाएगा। डी वाले में हुआ है, किसमें हुआ है, डी वाले में। संधि में मैं इसको बड़े अच्छे से इस एग्जाम्पल को लेकर के बताया हूँ, इस एग्जाम्पल वृक्षाया को लेकर बताया हूँ, वृक्षाया से ध्यान देना, उसी तरीके का है, बीच में च आ जाता है। ऐसे लिखोगे ना वृक्ष वृक्षाया, ऐसा नहीं होता है, होता है वृक्ष छाया, इस तरीके से वृक्ष छाया, ठीक है, वृक्ष की छाया बीच में प्रकट हो जाता है च। संस्कृत शिक्षणम इति पदे समासः, शिक्षण है लेकिन किसका शिक्षण है? संस्कृत का शिक्षण है। अब किसी का शिक्षण हो रहा है तो काके की वाला ऐसा कुछ अर्थ बना रहा है, तो राइट आंसर तो साफ साफ आ गया कि यह तत्पुरुष का ही है, ठीक, तत्पुरुष का ही है। बहुत सही। तो आप लोगों को क्लास कैसा लगा जरूर बताइएगा, जरूर बताइएगा कि क्लास आप लोगों को कैसा लगा। अ, अभी हम लोग जो है पूरे के पूरे तीस एक पूरे प्रैक्टिस सेट को हम लोग सॉल्व किए, और इस पूरे प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन जहां तक हो पाए हमसे, हम पूर्णतया कोशिश किए कि आप लोगों को समझा पाएँ, अ, समझाया भी जितना भी मेरी कोशिश रहा, हर एक ऑप्शन पर मैं रुका, समझाना, समझाया, समझाने की कोशिश किया, और जो हमारे हिसाब से सही उत्तर लगे उन उत्तर तक भी हम पहुँचे। तो आप लोग जरूर बताइएगा, और अगर किसी को कुछ पूछना है तो वो अवश्य पूछ सकता है, और नहीं पूछना है तो नारायण। ठीक, आज मैं सही कंडीशन में बैठा हूँ तो मैं सोच रहा हूँ कि आप लोगों को थोड़ा झांक के देख लूँ कि आप लोग कैसे हैं, या जो लोग हमको देखना चाहते हैं वो लोग अब देख सकते हैं। आज सही बैठे, अभी एक घंटे पहले एक बजे से लाइव आ रहे थे, ठीक है, अभी टाइम चेंज हुआ है तो उस टाइम पर हम आ रहे हैं, ठीक है। लो, आज मैं बैठा था, आज पूरा सेटअप के साथ में ही तो दिख गए। और बताओ, किसी को कुछ और पूछना है? फर्स्ट क्लास है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। चलिए, जिनकी भी फर्स्ट क्लास है वो लोग आएँ, जुड़ें, और बहुत सारे और भी क्लासेस हैं मेरे, आप लोग जुड़े रहें, मिलते रहेंगे बहुत सारे। और डिटेल क्लासेस भी एप्लीकेशन पे चल रहा है इस समय, उसको भी आप लोग कर लीजिएगा। जो डिटेल क्लासेस है, डिटेल क्लास एप्लीकेशन पे चल रहा है, उसकी मैं स्लाइड आप लोगों को थोड़ी दिखा सकता हूँ। अभी ये क्लास मैं पढ़ा रहा था, तो ये वाली क्लास पढ़ाने के बाद में जस्ट ये वाली क्लास अभी ले लिए। तो इन, इन सब की जितनी भी क्लासेस हैं सभी को आप लोग जा करके कर सकते हो। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्लासेस होती हैं, डिटेल क्लासेस होती हैं, और उस पर बड़ा अच्छे से डिस्कशन होता है। तो इस दिए गए नंबर पे, जो नीचे नंबर दिया जा रहा है, उस नंबर पे आप लोग संपर्क कर सकते हैं और जो भी और डिटेल क्लासेस हैं उसको प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि उसकी लिंक अलग से भेजी जाती है। ठीक है, बहुत सही। आयुष्मान भव, दिग्विजय भव, चिरंजीव यशस्वी भव, कीर्तिमान भव। और बताएं, किसी कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज फिर चला जाए। फिर आपकी भी पहली क्लास है, बहुत सारे लोग पहली क्लास है। दिन वाले में हमको लगता है शाम वाले लोग शाम को आके पढ़ते थे, शाम वाले इसमें नहीं आ रहे हैं क्या? इसमें सभी लोग नए वाले हैं क्या? लग रहा है कि नए वाले लोग हैं इस समय। तो जरूर पढ़िए, करिए, समझिए। हम्म, हमको भाषण कौशल पढ़ाना है अभी, ये सब चीज़ें क्लासेस हो गई हैं। तो किसी कुछ पूछना है?
नहीं। चलिए, आयुष्मान भव, आयुष्मान भव, कल्याणमस्तु, दिग्विजयी भव। सभी लोग शेयर करें, लाइक अगर ना किए हो तो लाइक भी कर लें, ठीक है। हाँ बिल्कुल, आप आए हैं, आप आइए और जुड़े रहें, सभी लोग जुड़े रहें क्लास से, निश्चित तरीके से क्लास अच्छी मिलेगी, ठीक। जो भी है सब लोग डेली, अब तो टाइम अभी चेंज हुआ है करीब चार पाँच तीन चार दिन से, तो अब एक बजे आ गया है, पहले शाम को चार बजे हुआ करती थी। अभी दूसरा जगह देखेंगे कुछ और क्लासेस रहेंगी तो उसको बना लिया जाएगा। बहुत सारे क्लास मिलते हैं, आप लोग बस जुड़ जाइए, बहुत सारे क्लासेस का टाइमिंग अपने आप पता चल जाएगा। नीचे जो नंबर चल रहा है उससे भी जुड़ जाइएगा, ठीक। माननीय सौरभ सर आपसे मिल लेंगे, वो ग्रुप वगैरह में Telegram वगैरह जो भी लिंक है उसमें आपको जोड़ लिया जाएगा, वहाँ से मिल जाएगा। बाकी बची बात हमसे जुड़ने के लिए, तो हमारे हमसे जुड़ने के लिए मेरा यहाँ पे सर्चेबल है, मेरा नाम आप लोगों को ऊपर भी दिख रहा है, इधर भी दिख रहा होगा, नीचे भी चल रहा होगा, तो उसे भी खोज सकते हैं। कहाँ गया मेरा, इस वाले पर होगा ना, हाँ उस पर भी है, इस पर भी होगा, नहीं उसी पे था, नीचे भी नाम रख रुक के आता है, प्रकाश सर वाराणसी, ठीक, उतने से ही मिल जाएगा, प्रकाश सर वाराणसी, इससे भी खोज सकते हैं, मिल जाएंगे, ठीक, सभी लोगों को पता है, सब आ जाएगा, सब आ जाएगा। तो और कुछ किसी को और कुछ पूछना है? नहीं, तो अब चला जाए, सेशन को आवाज ऑफ करेंगे। तो सर्वे सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्, मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। सानन्दमानन्दवने वसन्तम् आनन्दकन्दं हतपापवृन्दं वाराणसीनाथं नाथ नाथं श्रीविश्वनाथं शरणं प्रपद्ये। श्रीविश्वनाथं शरणं प्रपद्ये।